ताज के साथ मैंने काम किया। से शुरुआत हुई स्तोत्रक हॉस्पिटैलिटी और मुझे गवर्न गवर्नर की तरफ से अवार्ड किया गया।
नमस्कार, sirmour news देख रहे हैं आप और मैं हूं आप सभी के साथ नीलम ठाकुर। आज हमारे साथ paonta sahib की एक ऐसी मेहमान है जिन्होंने न केवल Hotel इंडस्ट्री में अपना नाम बनाया है बल्कि समाज सेवा में भी इनका एक महत्वपूर्ण योगदान रहा है। जी हां, आज हमारे साथ है योगिता गोयल जी, जो कि एक होटलियर है और होटलियर होने के साथ साथ एक समाज सेविका भी है। आज हम इनसे बात करेंगे कि इनका सफर किस तरीके से शुरू हुआ, किस तरीके की चुनौतियां जो है इन्होंने पार की और एक महिला होने के साथ साथ समाज की उन बाधाओं को किस तरीके से पार किया जो महिलाओं के रास्ते में आती है।
योगिता गोयल जी है।
मैम, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल पर।
Thank you for having me with you Neelam, और आप सबको मेरा नमस्कार।
Uh, मैम, uh, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूंगी, आप एक सफल उद्यमी हैं, मैं आपसे जा, जानना चाहूंगी कि सफर की शुरुआत आपकी कैसे हुई, कैसे आपने Hotel इंडस्ट्री में जो है कदम रखा।
इस सफ़र की शुरुआत तो शिमला से ही हो गई थी, जहाँ से मैंने अपनी स्कूलिंग की। और शिमला में एक होटल है ओबरॉयज़ का, ओबरॉय सेसिल, उसको मैंने देखा और मैं इतनी ज़्यादा मोटिवेटेड और एकदम होटल्स के प्रति मेरा पैशन जाग उठा। उसके बाद मैंने होटल मैनेजमेंट किया था चंडीगढ़ से और ताज ग्रुप ऑफ होटल्स के साथ मैंने एक मैनेजमेंट प्रोग्राम किया जिसमें मैं मैनेजर बन गई थी दो साल के अंदर अंदर। और काफ़ी सारे ब्रांड्स के साथ काम करने के बाद ताज ताज के साथ मैंने काम किया, ओबरॉयज़, I H G, Marriott के साथ काम किया। और उसके बाद फॉर्चुनेटली मेरी शादी भी एक ऐसे लड़के से हुई जिन्हों जो होटेलियर थे। तो दो हज़ार बीस में हम दोनों ने जब हमें काफ़ी एक्सपीरियंस हो गया था तो हमने सोचा कि एक अपनी himachali based hotel hotel chain की शुरुआत करते हैं। इस तरह से शुरुआत हुई स्तोत्रक हॉस्पिटैलिटी की।
जी मैम, कहते हैं कि एक सफल मर्द के पीछे एक औरत का हाथ होता है, तो मैं जानना चाहूंगी कि एक सफल लेडी के पीछे किसका हाथ है?
देखिए, एक सफल लेडी के पीछे पहले तो उनके उसके माँ बाप का हाथ होता है, क्योंकि वही होते हैं जो उसको बचपन से पाल पोस के बड़ा करते हैं, उसमें कॉन्फिडेंस बिल्ड करते हैं, उसे एक अच्छी एजुकेशन देते हैं। फिर सेकंड आता है उसकी शादी के बाद का घर। तो फॉर्चुनेटली मेरे इन लॉज भी बहुत सपोर्टिव थे और मेरे हस्बैंड ख़ास तौर से बहुत ज़्यादा सपोर्टिव है। मैं आपको एक बात बताऊंगी, अगर आपका पार्टनर आपको अपने साथ इक्वली देखता है, आपके ड्रीम्स को समझता है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी को बांटता है, तो मैं क्या कोई भी औरत सक्सेसफुल बनेगी।
जी मैम, एक प्रश्न मेरा आपसे ये भी रहेगा मैम, जैसे कि आप Hotel इंडस्ट्री में एक महिला के रूप में आई है, आप एक मदर भी है, आप एक बहू भी है, आप एक वाइफ भी है, तो किस तरीके से आपने मैनेज किया कि यहाँ होटल का काम भी आपने देखना, घर का काम भी आपने देखना, तो किस तरीके से आप इसको बैलेंस कर पाती हैं और करती आई है?
देखिए, जो मेरा शादी से पहले के होटल का एक्सपीरियंस था वो मेरे बहुत काम आया, क्योंकि मैंने जो काम था वो पहले ही सीख लिया था जब मैं Hotel इंडस्ट्री में थी एज अ एम्प्लॉय। उसके बाद हमारे we have two kids, आपको पता है मेरे दो बच्चे हैं और एक तो अभी तीन साल की ही है। जो मैंने आपको अभी अभी समझाया कि अगर आपका पार्टनर आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी को बांटता है, मनीष ना ना केवल बिजनेस में रिस्पॉन्सिबिलिटी को बांटते हैं, वो घर पे भी रिस्पॉन्सिबिलिटी को पूरी तरह से बांटते हैं। तो मुझे आ, मतलब जब बच्चे बहुत छोटे थे तब तो थोड़ी सी मदर को ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है, पर जैसे जैसे बच्चे बड़े हुए और मनीष ने मेरे रिस्पॉन्सिबिलिटी को बांटा, मुझे उतनी दिक्कत नहीं आई।
जी मैम, तो आपका साफ तौर पर कहना है कि आपके हस्बैंड ने आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है। जी आ, मैम, आपने आप एक सफल उद्यमी हैं इस वक्त, आपको काफ़ी अवार्ड्स भी मिले हैं, तो कौन सा एक ऐसा अवार्ड है दिल में फीलिंग आई हो कि ये मतलब मेरे लिए बेस्ट है?
देखिए, अवार्ड्स तो बहुत सारे मिलते हैं, है ना, प्राइवेट अवार्ड्स आपको मिल जाते हैं, लेकिन प्रशासन की तरफ से अवार्ड्स आपको बहुत कम मिलते हैं क्योंकि उसमें आपकी कोई हेल्प नहीं कर सकता। तो दो बार, एक बार इंडिपेंडेंस डे और एक बार और मुझे गवर्न गवर्नर की तरफ से अवार्ड किया गया, लेकिन उसमें अमर उजाला वाज इन्वॉल्व। तो ये दो अवार्ड्स मेरे लिए बहुत ही खास है, because एक गवर्नर के हाथ से मिला था इसलिए, और उसमें थर्टी टू वुमेन एंटरप्रेन्योर थी हिमाचल से, एक वो मुझे अच्छा लगा, और एक मुझे जो paonta sahib में हमारे एस डी एम साहब के हाथ से मिला वो मेरे लिए बहुत बहुत स्पेशल है।
जी मैम, आपके होटल्स जो है मंसूरी में कहें या देहरादून में और बाकी जगह भी आपके होटल्स हैं, तो अभी जो है आपके होटल्स प्रतिष्ठित ब्रांड बन चुके हैं, तो इस इसका श्रेय आप किसे देना चाहेंगे?
आ, ये जो होटल्स हमारे, मतलब जो हमारा ब्रांड ग्रो कर रहा है, इसका सबसे बड़ा श्रेय तो पहले हमारे Hotel इंडस्ट्री को है, जहां हम ट्रेनिंग लेके आए हैं मनीष और मैं। उन्होंने हमें इतना काम सिखाया कि हम अब अपना काम कर पा रहे हैं। आ, तो पहले हमारे एम्प्लॉयर्स को जाता है, सेकंड हमारे सबसे पहले इन्वेस्टर को जाता है, जो कि मेरे father in law mister Suresh Goyal है, जिन्होंने हम पे पैसा लगाया और हमने मतलब हमने उनके एक्सपेक्टेशंस को पूरा किया। थर्डली, सारे स्टेक होल्डर्स होल्डर्स को जिन जिन के होटल्स के साथ हम जुड़े हैं, कई होटल्स के हम सेल्स एंड मार्केटिंग भी करते हैं, कईयों का होटल हम चलाते हैं मैनेजमेंट कॉन्ट्रैक्ट पे या लीज पर, तो उन लोगों को जाता है। उसके बाद हम सबको, स्तोत्रक की टीम को, मैं और मेरे सारे जो एम्प्लॉयज़ हैं और आ, हमारे जितने पार्टनर्स हैं, हम सबको जाता है।
आप एक सफल उद्यमी होने के साथ साथ समाज सेवा में भी काफी सक्रिय रही, इससे आपको प्रेरणा मिली कि मुझे भी समाज सेवा करनी चाहिए।
देखिए, समाज सेवा तो बहुत बड़ा टर्म हो जाएगा, बहुत ही बड़ा टर्म हो जाएगा, हम उतने बड़े लेवल पे करते नहीं हैं। आप मुझे कह सकते हैं कि मैं थोड़ी सी सेंसिटिव हूँ चीज़ों को लेके, तो जो मेरे सामने आएगा मैं उसकी हेल्प करूँगी, करती आई हूँ और करती रहूँगी, जितना मेरे मेरे पावर में होगा मैं उतना करूँगी।
और जैसे एक वो टैग हो जाता है ना समाज सेवी, तो इसको मैं ऐसे नहीं देखती हूँ कि ये एक प्रोफेशन या एक टाइटल है, ठीक है। हम सब में कहीं ना कहीं समाज सेवा जुड़ा है, आप भी हेल्प करते होंगे जिसको जहाँ देखते होंगे।
जी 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 जी
तो ये ये समझिए एक मानव दूसरे मानव की या एक मानव पशुओं की मदद कर रहा है, तो वो हमेशा से करते रहेंगे। और दूसरा सवाल कि मैं कैसे, मे बी because मैंने ना जो अपना करियर है वो ताज के साथ शुरू किया है और ताज बहुत ज़्यादा लोगों में फोकस्ड है कि लोगों की हेल्प कैसे करें, हम अपने एम्प्लॉयज़ के लिए बेटर कैसे करें, तो वो ना हमारे अंदर बिल्ड कर दिया गया है ताज के थ्रू ही। मुझे लगता है इसका बहुत बड़ा श्रेय मैं टाटास को दूंगी, जिनके जिनके छत्र छाया में मैंने मतलब अपने चार पाँच साल Hotel इंडस्ट्री के स्टार्टिंग के गुजारे हैं। इसलिए
जी मैम, बहुत अच्छा जवाब आपने हमें दिया। अ, मैम मैं अ, मेरा अंतिम प्रश्न आपसे रहेगा कि Hotel इंडस्ट्री में अगर कोई महिला आना चाहती है या किसी भी फील्ड में कोई महिला आगे बढ़ना चाहती है तो उन्हें आप हमारे चैनल के माध्यम से क्या संदेश देना चाहेंगी?
आह, महिलाओं को मैं संदेश देना चाहूँगी क्योंकि ये मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है। देखिए, जो आपकी बायोलॉजिकल टाइम है ना, क्लॉक है, और जो आपका करियर का समय है वो एक साथ चलता है, ठीक है। जैसे आप कॉलेज पास करते हैं तो आपके माँ बाप आपकी शादी कराना चाहते हैं और वही एक समय है जब आपका करियर भी बनेगा, तो दोनों चीज़ें साथ साथ चलेगी।
जी जी
फिर कुछ समय बाद आपके परिवार वाले चाहेंगे आप बच्चा बच्चा हो जाए आपको, और आपका करियर चाहेगा कि आप प्रमोशन ले लें, तो आपकी ना जो ये चीज़ें हैं ना ये साथ साथ ही चलती जाएगी। अगर आप इसको साथ साथ मैनेज नहीं करेंगे ना, आप सोचेंगे मैं पाँच साल का ब्रेक ले लूँ, मैं चार साल का ब्रेक ले लूँ, या मैं पहले शादी कर लूँ, बच्चा कर लूँ, फिर करूँगी, तो आप पीछे रह जाएंगे। क्योंकि मे, मेरा खुद का ब्रेक हुआ था, जब मेरा पहला बेटा हुआ था तो मैं एक दो तीन साल नहीं कर पाई थी। तो मुझे लगता है जो हमारी ये जर्नी है ना, हमारी लाइफ की जर्नी और हमारे करियर की जर्नी, ये एक साथ चलती है। तो मैं नई लड़कियों को बोलूँगी जैसे ही आपका कॉलेज कंप्लीट हो, आप कोई प्रोफेशनल कोर्स करें और पढ़ें अच्छे से, उसके बाद एक अच्छी सी जॉब ले, और आपका लाइफ पार्टनर आप ऐसा चुने जो आपके सपनों को अपना सपना समझता हो, जो आपके साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी शेयर करने के लिए खड़ा हो, जो आपको अपने इक्वल समझे। तो आपकी ये जो दोनों टाइमलाइन है ना, ये एक साथ चल पड़ेगी। अब तो बहुत सारी कंपनीज है जो हेल्प करने के लिए तैयार है। मेरे टाइम में नहीं था, पर जब मैंने छोड़ा उसके बाद ताज ने क्रेच खोल दिए थे ताकि जो लेडीज़ जॉब करना चाहते हैं उन्हें जॉब ना छोड़नी पड़े, वो अपने बच्चों को क्रेच में रखें वो और आराम से जॉब करें। तो आप ऐसी कंपनीज को भी सर्च कर सकते हैं जो आपकी पिलर बन के सपोर्ट कर सके।
जी, बहुत अच्छा जवाब मैम ने दिया आगे बढ़ने वाली महिलाओं के लिए या जो भी लड़की अपनी जिंदगी में कुछ करना चाहती है, आगे बढ़ना चाहती है, उनके लिए बहुत अच्छा संदेश मैम ने दिया। बहुत बहुत धन्यवाद मैम हमसे जुड़ने के लिए। तो ये थी हमारे साथ योगिता गोयल जी, जिनका सफर ना केवल इनके लिए बल्कि आगे बढ़ने वाली सभी महिलाओं के लिए एक ऐसी प्रेरणा है कि जिसमें महिलाएं अपने सपनों को साकार कर सकती है। बहुत बहुत धन्यवाद। देखते रहिए sirmour news.